दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rojgar Malik चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए भारत छोड़ो आंदोलन 1942 से संबंधित पार्ट सेकंड लेकर आए हैं। दोस्तों, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो चलिए दोस्तों, पार्ट फर्स्ट में हम आपको पहले बीस क्वेश्चन करा चुके हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस से स्टार्ट करते हैं। आपका क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, उन्नीस सौ बयालीस के भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है या कौन सा कथन गलत है? इसका नेतृत्व महात्मा गांधी द्वारा किया गया था, तो महात्मा गांधी ने इसका नेतृत्व किया था, सही हो जाएगा। कांग्रेस को एक असंवैधानिक संस्था घोषित किया गया, तो कांग्रेस को एक असंवैधानिक संस्था घोषित किया गया था, तो ये भी सही हो जाएगा। यह एक अहिंसक आंदोलन था, तो यह अहिंसक आंदोलन नहीं था, इसमें बड़े पैमाने पर हिंसा हुई थी। यह एक स्वतः स्फूर्ति आंदोलन था, तो यह स्वतः स्फूर्ति आंदोलन भी था, ये भी सही हो जाएगा। तो गलत क्वेश्चन पूछा है तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यह एक अहिंसक आंदोलन था, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्नलिखित में से किन पार्टियों ने भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया था? हिंदू महासभा ने, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया ने, यूनियनिस्ट पार्टी ऑफ पंजाब ने, उपरोक्त सभी ने। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी ने। तो इनमें से किसी ने भी जो है भारत छोड़ो आंदोलन पार्टी का समर्थन नहीं किया था। Hindu Mahasabha, Communist Party of India, Unionist Party of Punjab एवं मुस्लिम लीग ने भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया था। तो इसको याद रखेंगे, इसमें से कुछ भी ऑप्शन में आता है तो एक गलत हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस, निम्नलिखित में से किसने उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो प्रस्ताव का समर्थन किया था? ए के आजाद, राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, सरदार वल्लभ भाई पटेल। आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव पेश किया गया था, जिसका सरदार वल्लभ भाई पटेल ने समर्थन किया था। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस, उन्नीस सौ बयालीस में कांग्रेस के बम्बई अधिवेशन में किसके द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव प्रस्तावित किया गया था? जब पंडित जवाहरलाल नेहरू, नरेंद्र देव, राजेंद्र प्रसाद या जे बी कृपलानी। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो है इसको प्रस्तावित किया था। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख बनाया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, महात्मा गांधी ने, अब्दुल कलाम आजाद ने, सरोजिनी नायडू ने। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी ने जो है भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख बनाया था तथा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसे प्रस्तावित किया था। इसको याद रखेंगे। भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख स्वयं महात्मा गांधी ने नेहरू और आज़ाद के सहयोग से बनाया था। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, यूसुफ मेहर अली, अरुणा आसफ अली। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यूसुफ मेहर अली।
भारत छोड़ो तथा करो या मरो का नारा यूसुफ मेहर अली ने दिया था। तो इसको याद रखेंगे, करो या मरो का नारा भी सर्वप्रथम यूसुफ मेहर अली ने दिया था, लेकिन बड़े पैमाने पर महात्मा गांधी ने इसका प्रयोग किया था। तो इसको याद रखेंगे, ऑप्शन के हिसाब से ये आंसर लगेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव प्रस्तावित किया तो कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? महात्मा गांधी, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। कांग्रेस द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित होने के समय कांग्रेस के अध्यक्ष मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद थे। उल्लेखनीय है कि वर्ष 1940 के रामगढ़ अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। वर्ष 1941 से 1945 के मध्य पाँच वर्षों तक कांग्रेस का कोई वार्षिक अधिवेशन न हो सका। इन छह वर्षों में अब्दुल कलाम आज़ाद कांग्रेस के अध्यक्ष बने रहे। वे स्वतंत्रता पूर्व भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे लंबे समय तक सबसे नाजुक दौर में अध्यक्ष बने रहे। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लगातार छह वर्षों तक अध्यक्ष रहा था? तो सेम रिपीट क्वेश्चन है दोस्तों, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, अब्दुल कलाम आज़ाद। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस। भारत छोड़ो आंदोलन का फल क्या था? क्रिप्स के प्रस्तावों से भारतीयों के निराश्य का, तो भारतीय निराश थे, सही हो जाएगा। भारतीयों पर जापानी आक्रमण की धमकी का, तो जापानी आक्रमण की धमकी भारत को दी गई थी, यह भी सही हो जाएगा। गांधी जी के लेखनों में देशवासियों को हिंसक साधना अपनाने के लिए भड़काने का, तो गांधी जी के लेखनों में हिंसक साधना भड़काने के लिए कोई वर्णन नहीं हुआ था, हिंसा अपने आप जो है धारण हुई थी, इसको याद रखेंगे। तो अगला देखते हैं चार, ए आई सी सी द्वारा अगस्त 1942 में एक प्रस्ताव पारित करने का, तो ये भी सही हो जाएगा। 1942 में जो है क्रिप्स प्रस्ताव पारित हुआ था। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, पहला, दूसरा तथा चौथा, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीस। भारत छोड़ो आंदोलन के समय निम्नांकित में से किसने कांग्रेस रेडियो प्रसारण किया था? अरुणा आसफ अली, जयप्रकाश नारायण, उषा मेहता, उपरोक्त में से कोई नहीं। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, उषा मेहता। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बम्बई के विभिन्न भागों में कांग्रेस का गुप्ता रेडियो प्रसारित किया जाता था, जिसे मद्रास तक सुना जाता था। राम मनोहर लोहिया नियमित रूप से इस रेडियो का प्रसारण करते थे। उषा मेहता कांग्रेस के भूमिगत रेडियो संचालन करने वाले छोटे से दल के एक महत्वपूर्ण सदस्य थीं। इसको याद रखेंगे, भूमिगत रेडियो या गुप्त रेडियो प्रसारण के लिए उषा मेहता जानी जाती हैं और नियमित रूप से रेडियो प्रसारण के लिए राम मनोहर लोहिया प्रसिद्ध है। इसको याद रखेंगे, दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के संदर्भ में उषा मेहता की ख्याति, तो सेम रिपीट क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत छोड़ो आंदोलन की बेला में गुप्त कांग्रेस रेडियो चलाने हेतु। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस। निम्न में से कौन कांग्रेस रेडियो पर भारत छोड़ो आंदोलन की अवधि में नियमित रूप से कार्यक्रम प्रसारित करता था? तो नियमित रूप से पूछा है तो नियमित रूप से दोस्तों आपका सही उत्तर रिपीट क्वेश्चन हो जाएगा option C, Ram Manohar Lohia, option C. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री।
भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बकरी का टापू में अखिल भारतीय आज़ाद दस्ता का गठन किया था। राम मनोहर लोहिया ने, उषा मेहता ने, चित्तू पांडे ने, जयप्रकाश नारायण ने, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, जयप्रकाश नारायण ने। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण ने नेपाल की तराई के बकरी का टापू में अखिल भारतीय आज़ाद दास्ता का गठन किया था। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? चैम्बरलेन, चर्चिल, क्लीमेंट एटली या मैकडोनाल्ड? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, चर्चिल। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल थे, जो 1940 से 45 तक रहे थे। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। अमेरिकी पत्रकार जो महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उनके साथ था, उसका क्या नाम था? Louis Fischer, William Elzevir, Beb Miller, Nigel Farson. का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, लुई फिशर। को याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। महात्मा गांधी का जीवनीकार लुई फिशर क्या था? एक अमेरिकी पत्रकार, एक ब्रिटिश पत्रकार, एक फ्रांसीसी पत्रकार, एक जर्मन पत्रकार। तो रिपीट क्वेश्चन है दोस्तों, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक अमेरिकी पत्रकार। एक अमेरिकी पत्रकार था लुई फिशर, जो गांधी जी का जीवनकार था। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। महात्मा गांधी के जीवनकार लुई फिशर किससे संबंधित थे? सविनय अवज्ञा आंदोलन से, वैयक्तिक सत्याग्रह से, असहयोग आंदोलन से या भारत छोड़ो आंदोलन से? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, भारत छोड़ो आंदोलन से। भारत छोड़ो आंदोलन से जो है लुई फिशर संबंधित थे, इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। निम्नलिखित पत्रकारों में से कौन महात्मा गांधी का जीवनकार था? तो सेम रिपीट क्वेश्चन है, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, लुई फिशर। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। भारत छोड़ो आंदोलन से उत्पन्न दंगे किस क्षेत्र में सबसे अधिक व्यापक रहे? बिहार, बंगाल, गुजरात, संयुक्त प्रांत। तो दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन के समय जो सबसे व्यापक दंगे थे वो बिहार और संयुक्त प्रांत मतलब यूपी में थे। इसको याद रखेंगे तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन पहला और चौथा, ऑप्शन डी। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 से उत्पन्न दंगे बिहार और यूपी संयुक्त प्रांत में सबसे अधिक व्यापक रहे। यहाँ विद्रोह जैसा माहौल बन गया। पूर्वी यूपी में आजमगढ़, बलिया और गोरखपुर तथा बिहार में गया, भागलपुर, सारण, पूर्णिया, शाहबाद, मुजफ्फरपुर और चंपारण स्वतः स्फूर्ति जन विद्रोह मुख्य केंद्र बन गए थे। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लॉर्ड लिनलिथगो ने 1942 के अगस्त आंदोलन के समय सिपाही विद्रोह के बाद सर्वाधिक गंभीर विद्रोह कहा था। तो सही हो जाएगा दोस्तों, लॉर्ड लिनलिथगो ने 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन को अठारह सौ सत्तावन के बाद सबसे गंभीर विद्रोह कहा था। इसको याद रखेंगे। कुछ क्षेत्रों में किसान व्यापक जन आंदोलन में उठ खड़े हुए, तो ये 1942 का अगस्त आंदोलन किसानों के बीच काफ़ी व्यापक हो गया था। किसानों के अंशकालिक जत्थे दिन में खेती करते थे और रात को तोड़फोड़ की कार्रवाई में भाग लेते थे। उनकी उग्रता की प्रबलता इस कदर थी कि कई अर्थों में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का स्मरण कराती थी। इसलिए तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल के भेजे गए एक तार में तत्कालीन वायसराय लिनलिथगो द्वारा इस आंदोलन को अठारह सौ सत्तावन के बाद सबसे गंभीर विद्रोह कहना पड़ा था। तो इसको याद रखेंगे दोस्तों। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो, आगे भी इसी तरह की वीडियो प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।